कि नमस्कार दोस्तों जैसी क्रश्न कैसे हैं आप सब उम्मिद करती हूं खुश होंगे सुखी होंगे संपन होंगे दोस्तों ज्यादतर में जो वीडियो अप्लोड करती हूं वो पशु पक्षी और पदों के बारे में उनकी जड़ों के बारे में जिससे आपको जबरजस्त फाइदा हो सके इस प्रकति में इस सिस्टी में दोस्तों जो हमारे आजपास जीव हैं वो बहुत अनमौल हैं हर जी सकती है सिर्फ आपको पता होना चाहिए कि वो कौन सा जीव या कौन सा पेड़ या पौधा है जिसके अंदर वो चीजे जिसकी आपको जरू थे आज आपको ऐसे ही एक पक्षी के बारे में बता रही है दोस्तों यह पक्षी थोड़ा बड़ा होता है साइज में इसकी चौच काफी लंबी होती है काफी लंबी होती है जिससे अपने सिकार को पकड़ कर यह खाता है इसकी बॉड़ी के ऊपर आपको थोड़ी एसी धारी ज दिखाई देती हैं सोभाव इसका काफी शांत होता है बहुत ही बढ़ी अपक्षी है दोस्तों कि इसको घर में रखने मात्र से घर में लक्षमी का वास होना सुरू हो जाता है आपको believe नहीं होगा कि आपके घर में अचानक इतना धन कैसे आने लग गया आपके घर में इतना सुख सम्रिद्धी घर के अंदर इतना प्रेम भाव कैसे बढ़ने लग गया यदि आपको पता ना हो सड़न ये पक्षी आप前 घर में आ गगया हो तो आप खुधी बिलिव निकरेंगे कि इतना ही अच्छनक सब कुछ कैसे होने लगा बिकध आपको तो पता ही नहीं होगा कि इस पक्षी के आने से सब कुछ हुआ है तो दोस्तों इस पक्षी का नाम है हुद हुद पक्षी क्या है डोस्तों यह तलावों की किनारे आपको मिल जाता है और अभी तो सारे ही चीजें एमेजोन से और इसमें आती हैं आप चाहे तो इस पक्षी को मंगवा सकते हैं इस पक्षी का दोस्तों इतना प्रभाव होता है कि आप इसे अपने घर में रखे आप देखेंगे कि आपके घर में लक्षमी बहाने मार मार कर आती है और यदि ये पक्षी आपने जोड़े में रखा है तब तो बात ही बन जाती है समझ ये कि पैसे वालों में आपका नाम हो जाता है इस पक्षी के घर में रहने मात्र से घर में पॉजिटिविटी आने लग जाती है इस दोस्तों इस पक्षी की पंक यदि ये पक्षी नहीं हो इसकी पंक भी यदि आपके पास है तो भी आपके घर में लक्षमी का आवास होता है इसकी पंख यदि आपको मिलती है तो आप उसे ला करके धो करके स्वच करके अपने पूजा इस्थान में रखें और उसे धूप दिब दिखा दें और उसके बाद इस पंख को दोस्तों आप अपनी तिजोरी में रखें आप देखेंगे आपके घर में धन और विरत रूप से आने लग जाएगा इस पंख को दोस्तों यदि आप अपने दरवाजे के जो आपका में गेट हो गेट के पास यदि आप इसको लटका देते हैं लाल कपड़े में रैप करके तो दोस्तों कभी भी आपके घर में शत्रूओं का कोई भई नहीं रह जाता दूसरा टोने टोटके जो आपके उपर किये जाते हैं जिसकी सिधी इफेक्ट हो जाती है वो इफेक्ट होना बंद हो जाएगी कभी कभार हम जब बाहर से आते हैं तो रास्ते में भी हमारे साथ कितनी बार नेगेटिविटी जैसी होती हैं हम चोराहे से निकल करके आए हैं रास्ते में हम किसी के पास खड़े हैं और चलते समय बोलते हैं कि हाँ चलो ऐसे समय पर भी कितनी बार बुरी चीजे हमारे साथ आ जाती हैं मैं पता नहीं होता है और सीधी हमारे घर में अंदर आ जाती है तो यदि इस पक्षी का पंक आपके दरवाजे पर लगा हुआ है यदि आप उपर दरवाजे पर लगाते हैं तो भी या फिर जमीन में आप गड़वा दें तो भी आपके घर में नेगेटीवेटी एंटर नहीं होगी कोई भी भूत पिसाच है कोई भी मतलब आत्माइदी आपके साथ आई है तो दरवाजे के बाहर ही ठहर जाती है इतना जबर चस्त इसका प्रभाव इंसान के जिंदगी में देखने के लिए मिलता है इस पक्षी के अर्मे होने मात्र से और इस पक्षी के पंखों का वैसे दोस्तों धेरों पक्षियों के जो पंख है काफी ऐसे पक्षी है जिनके पंखों का अलग अलग जगों पर यूज होता है उनके अलग अलग बाड़ी पार्स का यूज होता है लेगिन मैं आपको बार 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 बता दोस्तों यह जो पक्षी है हुद हुद पक्षी इसका नाखुन इसका एक छोटा सा नाखुन और जरासी पंक यदि आप छोटे बच्चे को तावीज में डाल करके पहना दे ताबे का या पीतल का तावीज होना चाहिए इन दोनों में से कोई एक धात होगी तो चलेगा इस तावीज में डाल करके आप उसे पहना दे कभी भी उस बच्चे के उपर किसी भी तरीके का तोना तोटका नहीं लगेगा बुरी नजर नहीं लगेगी कभी भी कोई भूत पिसाच उसे परेशान नहीं करेंगे जो चोटे बच्चे काफी परेशान होते हैं बुरी आत्माओं से या जिने बार-बार नजर लग जाती है मतलब कोई भी उपरी हवा की वज़े से यदि बच्चे परेशान होते हैं तो इस हुदूत पक्षी की कि सर्वे दिआ तुल आप इस पक्षी की पंख को पंख को जला कर इसकी भश्म बना लें और उस भश्म को आप सत्रू का जो भी आपका सत्रू है उसके अगेंस में सोचते हुए जैसे कि इस उसका यह हो याप कहते हुए कि मेरी लाइफ से चला जाए या यह हो वह जो भी आप बोलना चाहते साथ वार आप अपने इच्छा बोले और इस भश्म को उस सत्रु के घर पर डाल दे आप देखेंगे दोस्तों एक ही दिन में सत्रु के उपर इसकी इफेक्ट होती दिखाई दे जाएगी सत्रु घर छोड़कर भागने लग जाएगा सत्रु का उच्छाटन हो जाता है जिस काम से आप उससे हटाना चाहते हैं उस काम से उसका उच्छाटन हो जाएगा उसका मन ही नहीं लगेगा महापर वो अपने आप आपकी लाइफ से दूर हो जाएगा हैं किराय दार है जो आपके मकान में रह रहा है लेकिन मकान खाली नहीं कर रहा हो तो भी आप इस को कर सकते इसकी भष Hmm डाल दें उसके तो खाली करके चलाजाए गा आपको और कोई मेहनत नहीं करने पड़ेगी घर खाली करवाने के लिए बहुत ही अच्छा उपाई दोस्तों रहे पक्षी सच में दिव्य और अद्भुद पक्षी है सिर्फ आप इसे अपने घर में लाए और यदि जोड़े से लाते हैं आपकी जिंदगी बन जाएगी अच्छा जाएंगे करते रहें खुश रहें यह सब कुछ करने में कोई तकलिफ पड़ती है तो कमेंट बॉक्स में लिख करके पुछे अवश्य करते रहें खुश रहें जैसे रहें